तो दोस्तो आज की केस्टेडी है पल्स केंडी की आज के समय में एक रुपे की केंडी से 300 करो का बिजनस हो सकता है पल्स केंडी की शुरुआत 1929 में भरंपाल सत्यपाल ग्रूप ने करी थी 2013 में उसने केंडी मार्केट में एंट्री ली मार्केट में सभी केंडी स्वीट टेस्ट में ही थी इसका फाइदा पल्स ने उठाया पल्स केंडी मार्केट ने 2015 में लॉंच हुई रजनीगंधा, बाबाईलैची, पास-पास और कैच मसाले ये सब DS ग्रूप के ही प्रोडक्ट्स हैं जो लोगों को बहुत पसंद आते हैं इसका यूज करके, DS ग्रूप ने ये मसाले पाउडर फॉम में बनाकर पल्स केंडी बनाई लोगों को पल्स केंडी तक पहुचाने के लिए DS ग्रूप ने extensive distribution network का यूज करा मार्केट में change का issue रहता है इसमें कस्टमर को change में पल्स केंडी देनी शुरूप की मार्केट में पल्स केंडी की डिमांड बढ़ने लगी जिसको DS ग्रूप फुल्फिल नहीं कर पा रहे थे और सिर्फ 60% का ही स्टोक होता था पल्स कच्चा बाइट मेंगो आम की एक कोपी ही है वो सिर्फ अंदर के मसाले से अलग होती है DS ग्रूप ने अपने प्रोड़क में हलका सा चेंज करके नया प्रोड़क लॉंच करा और ये चेंज फ्लेवर का था इसके साथ ये प्रोड़क उनकी प्रोफिट मेकिंग मशीन बन गई Easy to pronounce name, Amazing Taste, Extensive Distribution Network और साथ में Solid Packaging के साथ पुल्सने मार्केट में अपनी जगा बना लिगी So, I hope you guys like this case study Stay tuned for the next one And don't forget to like, share and subscribe to our channel And press the bell icon